चलिए थोड़ी देर के लिए ना हम कंडीशन समझ लेते हैं। क्या कंडीशन समझ लेते हैं सर? होता यूँ है कि जैसे मान लो आपके पास कोई बैलेंस शीट है, एक रफली आइडिया दे रहा हूं कि आपके पास मान लीजिए एक बैलेंस शीट है, है ना। अब बैलेंस शीट में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मान लेते हैं कि एक लाख का सपोज करो, और नाउ हमारे पास जनरल रिजर्व भी है एंड एसपी भी है। एसपी हमारा हमारा दस हजार है और जनरल रिजर्व मेरा पचास हजार है। मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूं। अब हमने डिसाइड किया कि भैया हम अपना प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीम करने वाले हैं और दैट इज टेन परसेंट के प्रीमियम पे रिडीम करेंगे। दूसरा सर, प्रीमियम पे रिडीम करने के साथ हम सीआरआर को जो भी हमें पैसे की कमी पड़ेगी, जो भी फंड हमारे कम पड़ेगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, फ्रेश इशू करेंगे। और यहां पे अगर देखा जाए पैसे की कमी की बात करूं तो भैया एक लाख, ठीक है, एक लाख में से आप पचास हजार निकाल दो तो आपको पचास हजार रुपए की फंड की जरूरत है। रफली मैं बता रहा हूं फटाफट से, अगर आप टेंटेटिव देखो तो आपको पचास हजार रुपए के ही इक्विटी शेयर इशू करने पड़ेंगे यहाँ पे। लेकिन आप तो बोलोगे सर ये तो बहुत आसान है, सिंपल सी बात है, पचास हजार इक्विटी शेयर इशू कर दो और दस रुपए का एक है तो पांच हजार इक्विटी शेयर इशू कर दो, बात बन जाएगी आपकी। लेकिन मैंने बोला जो फ्रेश इशू करेंगे वो टेन परसेंट प्रीमियम पे करेंगे। अब बोलो फिर भी तो क्या बात कर रहे हो सर, सिंपल सी बात है ना, पचास हजार आप इशू कर दो, पचास हजार आ गए, सिक्योरिटी प्रीमियम टेन परसेंट होगा, इस वाले को सिक्योरिटी प्रीमियम दस हजार देना है, यहां से मिल जाएगा, और पांच हजार सिक्योरिटी प्रीमियम बैलेंस शीट के अंदर छोड़ दो। मैंने नहीं, ऐसे नहीं होगा, आपके बैलेंस शीट में सब कुछ बराबर हो जाना चाहिए। इस तरीके से आप नंबर ऑफ शेयर इशू करो, यानी आपके बैलेंस शीट में सिक्योरिटी प्रीमियम भी नहीं बचना चाहिए, आपके बैलेंस शीट में कोई रिजर्व एंड सरप्लस भी नहीं बचना चाहिए, सिर्फ सीआरआर जो क्रिएट कर रहे हैं वो बचा होना चाहिए और नथिंग। तो यहां से क्वेश्चन रेज हो जाता है, यार ये कैसे पॉसिबल है कि हम जब प्रीमियम पे हम शेयर तो बाद में इशू करेंगे और शेयर के साथ हमारा प्रीमियम आएगा और उस प्रीमियम को पुराने वाले प्रीमियम से कैसे कंपनसेट किया जाएगा। तो यहाँ पे हम एक मैथमेटिकल फॉर्मेट का, जैसे कई बार कोई चीज चाहिए होता है तो हम इक्वेशन का हेल्प ले लेते हैं हर बार। जैसे आपने x की वैल्यू निकालनी है, y की वैल्यू निकालनी है, तो इससे हमारा थोड़ा सा काम क्या हो जाता है, ईजी हो जाता है। तो हम उसी की हेल्प लेके यहाँ पे टू बी कंटिन्यू आगे करेंगे सर। ओके सर, तो यानी सर इक्वेशन मेथड क्या कहेगा नहीं कहेगा, हम एक क्वेश्चन भी देखेंगे। सबसे पहले इक्वेशन मेथड का, इक्वेशन मेथड नाम दे दिया, या सिंपल से बोलो कि आपको निकालना सिखाएंगे मिनिमम number of share. Sir ये कब आप अप्लाई करोगे? आधे बच्चे इस चिंता में खोए रहते हैं और इस चिंतित इतना होते रहते हैं, सर ये वाला कब अप्लाई करना है, क्योंकि इससे पहले भी हमने सवाल किए हैं जहाँ पे मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स हमने इशू किए हुए हैं फाइनेंस के पर्पस के लिए, और इससे पहले भी सवाल किए हैं जहाँ पे मिनिमम नंबर और भी शेयर इशू किए हैं और मिनिमम रिजर्व के बैलेंस को भी रखा है। तो ध्यान रखना है सर ये कब अप्लाई होगा। नंबर वो, यहाँ दो कंडीशन होना चाहिए। नंबर वन, आपका प्रेफरेंस शेयर जो है वो रिडीम होना चाहिए और वो होना चाहिए एट प्रीमियम। नंबर दो, आपका जो फ्रेश इशू होना चाहिए वो होना चाहिए एट प्रीमियम। अगर ये दोनों बातें क्वेश्चन के अंदर एग्जिस्ट करता है तो जैसे एक मैथमेटिकल फॉर्मेट में मैं आपको सिखा रहा हूँ कि आप नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालेंगे, उसी तरीके से आपने निकालना होगा। यानी आप कैसे निकालेंगे, आपको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का amount plus security premium on redemption is equal to आपका सारा का सारा फ्री रिजर्व प्लस में आपका सिक्योरिटी प्रीमियम कौन सा सर, ये बैलेंस शीट वाली सिक्योरिटी प्रीमियम जो पहले से है, ये वाला प्रीमियम कौन सा है, रिडम्पशन, ये तो नया नया अभी अभी आया है। प्लस में आपको नंबर ऑफ शेयर्स इशू करना है, तो नंबर ऑफ शेयर्स को इशू करने को आप एन मान लीजिए, सपोज करिए न्यू नंबर ऑफ शेयर्स को हम डिनोट एन मान लो, एक्स मान लो, हटाओ एन को, एक्स मान लेते हैं, या मैं यहाँ पे लिख देता हूँ न्यू ब्रैकेट में एक्स, और जो new number of shares issue होगा वो क्या एट पार होगा, जो हम फ्रेश इशू करेंगे क्या वो एट पार करेंगे, मेरे किस पे करेंगे, तो इसके साथ प्रीमियम भी ऐड होगा, प्लस एक्स इंटू में जो भी प्रीमियम होगा डिवाइडेड बाय प्रीमियम, ऐसे ही निकालते हो ना किसी का, सौ रुपए का शेयर है उसको मल्टीप्लाई कर दो प्रीमियम से, तो ये यानी अल्टीमेटली आपको ये इस तरीके से फॉर्मेट से फॉलो करना होगा और इसके तरीके से आप क्या निकालने में कामयाब हो जाएँगे सर, एक minimum number of equity share. ये किसके लिए काम आएगा sir, minimum number of equity share, और ये हमेशा निकलेगा रुपीस के टर्म्स में। किसमें निकलेगा सर ये, ये निकलेगा रुपीस के टर्म्स में। एक क्वेश्चन कर लेंगे ना प्रैक्टिकल तो फिर हमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा सर। सर क्वालिटी में ऑटो क्वालिटी का ऑप्शन ऐड करा दीजिए प्लीज। ओके ठीक है, ये भी करा देंगे।
और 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 चलिए, अभी तक सभी बच्चों को क्लियर विजुअल है, सब कुछ समझ में आ रहा है, बताते जाइए फटाफट। सर जिनकी बैक है वो सीबीसीएस वालों का सिलेबस पढ़ाएंगे? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अभी तक किसी स्टूडेंट को किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ना तो ऑडियो में होनी चाहिए, ना तो वीडियो में होना चाहिए, ना तो समझने में होना चाहिए। तीनों चीजें बता दीजिए, किसी बच्चे को कोई परेशानी? यस क्लियर। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। आपके लिए इसी बेस पे एक छोटा सा क्वेश्चन आपके बुक में, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, ये क्वेश्चन सभी के बुक में मिल जाएगा। और स्टार्टिंग टॉपिक आपकी किताब में होगा इक्वेशन मेथड के नाम से, कुछ ऐसा, ठीक है ना। ये सवाल हर किसी की किताब में है, तो जानते हैं क्या कहता है। कहता है सर प्रेफरेंस शेयर हमें रिडीम करना है, उसकी कीमत है डेढ़ लाख रुपए की, और जो रिडीम करेंगे वो दस परसेंट प्रीमियम पे करेंगे। और कहता है पहले से हमारे पास कुछ पच्चीस हजार रुपए बैलेंस शीट में रिजर्व प्रॉफिट है और सिक्योरिटी प्रीमियम पांच हजार है। Determine the number of fresh issue if share issue at premium. तो दोनों कंडीशन क्या फुलफिल हुआ या नहीं हुआ? हो गया। तो दोनों कंडीशन फुलफिल है, तो एक सिंपल सा इक्वेशन ले लेते हैं। क्या इक्वेशन है sir? Preference share capital plus में security premium is equal to reserve plus में सिक्योरिटी प्रीमियम कौन सा, बैलेंस शीट वाला, और प्लस में एक्स या एन बोल लो, और प्लस में एक्स इंटू में प्रीमियम बटे में हंड्रेड। इस फॉर्मूले को प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना है सर? एक पचास, प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम दस परसेंट मतलब रिजर्व कितना है सर? सर सिक्योरिटी प्रीमियम भी है, है सर। शेयर्स तो नहीं पता, एक्स ही मान ले उसको, एक्स मान लो, एन मान लो, पी मान लो, क्यू मान लो, मानने तो कुछ भी पड़ सकता है। इन टू में अब आपको पता है इसका कितने परसेंट प्रीमियम होगा, पांच परसेंट, तो इसको हम एक्स इन टू में फाइव बाय हंड्रेड कर देंगे। मैं बिल्कुल इस हिसाब से करा रहा हूं कि कोई बच्चा मान के चलो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा हो तो उनके लिए भी कोई दिक्कत ना हो। अगेन इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, one thirty is equal to तीस plus x plus x by अच्छा हाँ सॉरी 165 मैंने माइनस कर दिया है 165, ठीक है। अब आप अच्छे से जानते हो, आप बिल्कुल थर्ड फोर्थ क्लास से सीखते आ रहे हो कि x की वैल्यू कैसे फाइंड किया जाए ऐसे इक्वेशन में। तो हम क्या करते हैं, x वाले को इधर छोड़ देते हैं, इसको इधर ले आते हैं, तो ये हो जाएगा 165 माइनस में 30,000 is equal to twenty x, यानी twenty one x divided by, इसको 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस पूरे इक्वेशन को मैं कैलकुलेटर पे फटाफट सॉल्व कर लेता हूँ। एक पैंसठ माइनस में तीस, एक पैंतीस इंटू में twenty divided by twenty one, there is number x आ गया is equal to one two eight five seven one, one two eight five seven one, इतने रुपए के हमें शेयर इशू करने चाहिए। अब सर, अब यहां ये नहीं बताया फेस वैल्यू क्या है। अगर आपका फेस वैल्यू एक रुपए है, दस रुपए है, तो आप सिंपल बोलोगे one two eight five seven one या सेवन जीरो मान लो डिवाइडेड बाय टेन, यानी one two eight five seven का आप नंबर ऑफ शेयर इशू कर दोगे। ठीक है, चलो इसको प्रूव करके देखते हैं। प्रूव करने का मतलब है कि जो हम प्रेफरेंस शेयर को पेमेंट वेमेंट करके सारी चीजें बराबर हो जानी चाहिए। एक मैं प्रूफ, क्योंकि अगले क्वेश्चन में भी प्रूफ करना आपको आना चाहिए। चलो सर इसमें देखते हैं कि प्रूफ कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं। सबसे पहले हमें कितने प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने हैं, आ, इसको हम कर लेते हैं एक बॉक्स टाइप में, प्रूफ वाले पॉइंट को बॉक्स टाइप में कर लिया, यहाँ प्रूफ कर लेंगे। ठीक है, बस ध्यान से ऑब्जर्व जरूर करिएगा आपके मैं क्या करने जा रहा हूं। सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने हैं, दैट इज सर वन लाख, है ना। अब वन लाख में हम फ्रेश इशू कितने नंबर करने जा रहे हैं, अलग कर दीजिए सर। फ्रेश इशू करने जा रहे हो सर one two eight five seven zero कर दे क्या, पॉइंट को हटा देते हैं, एक रुपए का फर्क है वो चल जाएगा, जीरो कर दिया ताकि हमारे लिए थोड़ा सा काम इजी हो जाए। तो सर यहां पे फ्रेश इशू इतने रुपए के हो गए हैं, और सॉरी डेढ़ लाख है, कितने हो गए, डेढ़ लाख। ठीक है, अब हमें बाकी का पैसा किससे बनाना है, तो एक बार हम चेक करते हैं कि सीआरआर में कितना बनेगा, one twenty eight five seven zero minus में डेढ़ लाख, यानी सर इक्कीस चार सौ तीस ये जाएगा सीआरआर में। और सीआरआर कहां से बनेगा, जनरल रिजर्व, ठीक है। अब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है। अब सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए दो पैसा सिक्योरिटी प्रीमियम का हो सकता है पुराना अगर है तो, और कोई नया आया है तो वो भी, और नहीं है तो भाई लास्ट ऑप्शन तो रिजर्व एंड सरप्लस लेना ही लेना है। तो चलो हम सिक्योरिटी प्रीमियम की एक बार बात कर लेते हैं। सर सिक्योरिटी प्रीमियम बता दो एक बार, लीजिए जी एक बार सिक्योरिटी प्रीमियम। हमारे पास पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना है, पहले से पांच, और नया सिक्योरिटी प्रीमियम कितना आया, सिक्योरिटी प्रीमियम पांच परसेंट है। तो पांच परसेंट का मतलब हो गया अगर दस रुपए का शेयर है तो पचास पैसे, पचास पैसे नंबर के ऊपर निकालोगे, that is one two eight five seven का पॉइंट फाइव। ये नए वाला सिक्योरिटी प्रीमियम आ गया six four two eight, point five है, छोड़ देते हैं पॉइंट एक दो रुपए ऊपर नीचे आएगा तो वो एडजस्टेबल है, कहीं ना कहीं एडजस्ट होगा। यानी हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में टोटल पैसे इतने हैं, एक पहले बैलेंस शीट में पुराने वाला और एक नए वाला जो कलेक्ट करेंगे, तो फाइव थाउजेंड प्लस में सिक्स फोर टू एट, ग्यारह चार सौ अट्ठाईस। यहां तक समझ में आ रही है बात? अब सर हमें सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट कितना करना है सर? सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट करना है हमें पंद्रह हजार। कितना पेमेंट करना है? पंद्रह हजार। सर अगर मैं पंद्रह हजार रुपए का अगर पेमेंट करूं, अब एक चीज एक चेक चेक करो कि रिजर्व में भी कुछ पैसे हैं क्या। आपने जनरल रिजर्व यूज कर लिया है कितने से, इक्कीस हजार चार सौ तीस रुपए। चेक करो क्या रिजर्व में कुछ पैसा है। सर पच्चीस हजार में से आपने यूज कर लिया, जो बातें समझ रहा होगा बच्चा बिल्कुल समझ रहा होगा, इक्कीस चार सौ तीस, कोऑर्डिनेट करो, दिमाग यहाँ पे लगाओ, कोऑर्डिनेट करो। सर हमारे पास पैंतीस सौ सत्तर पड़ा हुआ है, कहाँ पड़ा हुआ है पैंतीस सौ सत्तर? रिजर्व में। तो अगर मैं टोटल कर लूं ग्यारह चार सौ अट्ठाईस, तो देखो ये चौदह हजार अट्ठानवे हमारे पास इतने पैसे हैं सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व को मिला के। और प्रीमियम कितना पेमेंट करना है सर? पंद्रह हजार प्रीमियम पेमेंट करना है। सर कैसे निकाला? डेढ़ लाख का दस परसेंट, और यहाँ पे भी पंद्रह, दो रुपए मैंने पहले ही बोल दिया, ऊपर नीचे हो गया होगा। तो अब देखो कंडीशन कैसी बनी, हमारे पास एक रुपए बचा क्या कहीं भी? क्या सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा है? क्या रिजर्व में पैसा है? कहीं भी पैसा नहीं है। क्या प्रीमियम पेड कर चुके हैं? कर चुके हैं। सीआरआर जो बचना था बच गया। तो इसीलिए हमें ये इक्वेशन बनाना पड़ता है। समझ में आ रही है बात आपको? ठीक है ना। तो ये हमने प्रूफिंग कर लिया इस तरीके से। सर कब यूज करना है? जब ये दो कंडीशन आपको दिखे तब ऐसे कर लेना, अदरवाइज नॉर्मल क्वेश्चन चलता जाएगा। एग्जामिनर कई बार बोल देता है कि ऐसा इक्वेशन के मेथड से करो, तो जो ये वाले हमने कैलकुलेशन किया है इसी को इक्वेशन मेथड बोल भी बोलते हैं। इसी को क्या बोलेंगे हम? Equation method.
चौसठ अट्ठाईस कैसे आया? बच्चों का कहना है सर ये कैसे आया, ये एक बार बता दीजिए। ये आया जी हमारा ये नंबर ऑफ शेयर्स है, नंबर है ये, तो वन टू एट फाइव सेवन और प्रीमियम है जीरो पॉइंट फाइव का, ये ऐसे आया। हाँ जी बताइए। नहीं नहीं, ये तो मैं आपके जानने के लिए, आपके नॉलेज को बताने के लिए भैया, हम इक्वेशन इसलिए फॉलो कर रहे हैं कि हमारे पास कुछ ना बचे। अगर हम इक्वेशन नहीं लेंगे तो ऐसा हो सकता है कि हमारे रिजर्व में पैसे बीस हजार बच गए, पांच हजार बच गए रिजर्व में, सिक्योरिटी प्रीमियम बैलेंस बच गया, लेकिन एग्जामिनर ये नहीं चाहता बिल्कुल कि कुछ पैसे हमारे पास एक्स्ट्रा बचें। नहीं तो मैं तो सिंपल बोलूं रिडम्पशन करो, आप उठा के बोलोगे सारा कर दो फ्रेश इशू, क्यों झमेले में पड़े सी आर आर ये वो फलना ढिकना, कुछ नहीं करना, कर दो सारा फ्रेश इशू, ये दो एंट्री में खत्म क्वेश्चन हो जाएगा फिर तो। Sir number of shares only face value से डिवाइड करना है, बिल्कुल नंबर ऑफ शेयर्स तो फेस वैल्यू डिवाइड करके ही मिलेगा, प्रीमियम अमाउंट ऐड नहीं करना, फेस वैल्यू से डिवाइड करना है। क्लियर है, बात समझ में आई यहां तक?